तो hello guys, good morning to all of you. तो आज की वीडियो में I will be answering some of the queries of the students. Actually ये जो क्वेश्चंस हैं, ये बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कुछ इस तरह के क्वेश्चंस पूछे थे, तो मैं चाहता हूँ कि मैं एक जनरल रिप्लाई सबको दे दूँ, ताकि जिस भी तरह की कंफ्यूजन अगर कुछ है बच्चों को कोर्सेज के रिगार्डिंग और भी कुछ बातें, तो वो उनको थोड़ा क्लियर हो सके। ठीक है, तो ये कुछ मैसेजेस, अ, मैंने निकाल के रखे हुए हैं। I am not revealing the name out here of the student, but हम आज इनके मैसेजेस का थोड़ा रिप्लाई कर देते हैं कि क्या चीज़ है और कैसा है, अगर कोई भी कंफ्यूजन है बच्चों को इसको इसके रिगार्डिंग। तो ठीक है, थोड़ा अनयूजुअल टाइप ऑफ वीडियो है फ्रॉम my side, आप जनरली ऐसे वीडियो नहीं पाते हो, तो ठीक है, संडे है आज, थोड़ा संडे मनाया जाए। ठीक है, थोड़ा मसालेदार वीडियो मिला है आपको आज। चलो, तो पहला क्वेश्चन बच्चे का है that I have one question, I am not taking any other coaching और chemistry except you, so can I totally rely on your lectures. तो ये एक अच्छा सवाल है, ये डाउट आता है बच्चों के मन में, तो इसका मैं आंसर दे देता हूँ, यस, बिल्कुल आप हंड्रेड परसेंट रिलाई कर सकते हैं। मैं सिर्फ यस नहीं बोल रहा, मैं आपको, अ, समझा भी देता हूँ, आप खुद ही कंपेयर कर लीजिएगा कि मैं आपको क्या चीज़ प्रोवाइड कर रहा हूँ और आप जहाँ कहीं और भी अगर पढ़ते तो आपको क्या उतनी चीज़ मिल पाती, ये चीज़ पे आप एक बार गौर करिएगा। फॉर एग्जाम्पल, अभी मेरी ORGANIC CHEMISTRY की लाइव कोर्सेज चल रही हैं, ORGANIC CHEMISTRY का मेरा कोर्स चल रहा है। अगर, आ, अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो आप ChemIIT App install करिए और ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको स्टोर सेक्शन में, आ, कोर्सेस मिल जाएँगे, बहुत ही लो प्राइजेस में मिल जाएँगे और आप वो कोर्स अवेल कर सकते हैं और अपनी ORGANIC CHEMISTRY की तैयारी एकदम सुपर लेवल तक ले जा सकते हैं। और भी बहुत सारे कोर्स है PHYSICAL CHEMISTRY से भी रिलेटेड, उसके बारे में मैं बात करता हूँ अभी। तो देखो, आपको जैसे ORGANIC CHEMISTRY का कोर्स हमने अभी फिलहाल ही स्टार्ट किया है, ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, हार्डली फिफ्टीन ट्वेंटी डेज हुए होंगे, और उतने दे-, दिन में हमने आई यू पी ए सी पूरा ख़त्म कर लिया है, नॉमेनक्लेचर वाला पोर्शन। अलॉन्ग विद that हम स्ट्रक्चरल आइसोमर्स हमने पूरा ख़त्म कर लिया है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर ख़त्म कर लिया है और ऑप्टिकल आइसोमर भी हमने ऑलमोस्ट ख़त्म कर लिया है। एक दो लेक्चर्स ऑप्टिकल के और बचे हुए हैं और फिर कंफर्मेशन आपको पढ़ाया जाएगा। तो एक तरह से मैं बोल सकता हूँ हमने आई यू पी ए सी और isomerism including stereo part we have finished. और मैं इसमें ये जो ये जो दो चीजें हैं ये तो हो गई हैं, ठीक है। और फिर अभी आगे मैंने ये भी कहा है कि फोर मंथ्स में आपको ये सब पूरी चीजें पूरी चीजें बिल्कुल प्रॉपर शेड्यूल के साथ, सीक्वेंस के साथ आपको प्रोवाइड होंगी। उसके बाद आपको क्वेश्चंस भी मिल रहे हैं, जैसे हमने आईयूपीएसी किया, मैंने उसके जितने क्वेश्चन जरूरी थे, एक तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस मैं क्लास में करा दे रहा हूँ ऑर्गेनिक, और उसके बाद कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस जितने ज़रूरत है वो मैं आपको प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। तो आपको क्वेश्चंस भी मिल रहे हैं समय समय पर, ठीक है। जैसे ज्योमेट्रिकल आइसोमर की मैंने आपको वर्कशीट दी और वो वर्कशीट बहुत ही अच्छे लेवल की वर्कशीट है, उसमें आपको कोई शक नहीं होना चाहिए, बहुत अच्छे लेवल की वर्कशीट है। अ, अगर मैं बताऊं तो मैं इस बुक से वर्कशीट लेना प्रेफर करता हूँ। ये, ये जो बुक है और अक्षय चौधरी, अ, मैं तो ये कहता हूँ कि this is one of the best books for problem solving books में सबसे अच्छी किताब मैं मानता हूँ इसको ORGANIC CHEMISTRY के लिए, और इसको मैं प्रेफर करता हूँ। आ, तो वर्कशीट्स जो आपको मिलती हैं वो इस बुक से कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड होती हैं, तो वर्कशीट के लेवल पे भी आपको शायद कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ये होने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपको बेटा एकदम पर्सनलाइज्ड एक्सपीरियंस मिल रहा है। आप इस बात को देखें, पर्सनलाइज्ड एक्सपीरियंस मिल रहा है। वो कैसे? ऐप पे हमारा ग्रुप बना हुआ है कंप्लीट ORGANIC CHEMISTRY का, उसमें बच्चों के हर डाउट का रिप्लाई मैं देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। हर डाउट का, अगर कोई भी डाउट आ रहा है बीच में तो I am there to reply, I am available. तो इतनी सारी सुविधाएं अगर आपको मिल रही हैं तो मुझे नहीं लगता कि कहीं और ऐसी चीजें आपको मिल पाएंगी। और हर डाउट क्लियर किया है मैंने, जो बच्चे ग्रुप में होंगे भी, अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो कमेंट सेक्शन ओपन है, आप बिल्कुल बोल सकते हो कि सर ये आपने डाउट नहीं क्लियर किया है। हो सकता है कभी मैसेज, अ, रिप्लाई करने में कुछ समय लग जाए, अ, because, अ, दिन भर एक्टिव नहीं रहते चैट सेक्शन में हम बैठ के, बट, अ, जैसे टाइम मिलता है तुरंत सभी डाउट्स को रिजॉल्व किया जाता है, और छोटे-मोटे डाउट्स बच्चे आपस में रिजॉल्व कर लेते हैं, तो उसमें इंटरफेयर नहीं करता हूँ। तो ये चीजें आपको मिल रही हैं। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि चार महीने के बाद आपका ये जो हमारा कोर्स है वो हॉल्ट पे आ जाएगा, ऐसा नहीं है। मैंने कहा है चार महीने में मैं एडवांस का सिलेबस आपको कंप्लीट करा दूंगा। उसके बाद हम रेगुलर टेस्ट जो है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसी, इसी कोर्स के अंदर मिलेंगे, ठीक है। मतलब समझ लो आप उसी में इंक्लूडेड है जो टेस्ट वगैरह है हमारे, हम टेस्ट करते जाएंगे। उसके बाद कुछ एडवांस टॉपिक जैसे मैंने क्लेडन बोला है, क्लेडन को पढ़ेंगे हम, और वो भी, अ, आपके जो आपको एडवांस से ओलंपियाड लेवल तक लेकर जाएगा, वैसे टॉपिक्स, वैसे कंसेप्ट्स आप देख सकते हैं। जिस तरह से अभी मैं रैंक बूस्टिंग कंसेप्ट्स पढ़ा रहा हूँ, अ, 2023 वाले बच्चों को, कुछ वैसे कंसेप्ट्स उसको स्ट्रेंथन करेंगे हम। तो I don't think कि इससे बेहतर चीज़ें आपको कहीं मिल पाएँगी। इंडिया लेवल पे बात कर रहा हूँ मैं, उससे नीचे मैं बात करता नहीं वैसे, तो आपको शायद ही कहीं मिल पाए, ठीक है। तो I hope आपको ये बातें समझ आई होंगी थोड़ी सी। और देखिए बेटा, जब मैं PHYSICAL CHEMISTRY की बात करूं, PHYSICAL CHEMISTRY पे भी आप मेरे ऊपर 100% रिलाई कर सकते हो। अब इसमें मैं बता देता हूँ, देखो अभी फिलहाल हमारा क्या है कि PHYSICAL CHEMISTRY मैंने मोल कंसेप्ट नहीं पढ़ाया, तो अब चिंता वाली बात नहीं है। मोल कंसेप्ट, कंसंट्रेशन टर्म्स और रेडॉक्स रिएक्शंस, इसको कंप्लीट यूट्यूब पर हम पढ़ाने वाले हैं। और पहला लेक्चर हमारा थर्सडे से आना स्टार्ट हो जाएगा, थर्सडे ऑनवर्ड्स लेक्चर्स आने स्टार्ट हो जाएँगे। और बाकी जितने बड़े-बड़े चैप्टर्स हैं, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हो, केमिकल काइनेटिक्स हो, अ, अ, THERMODYNAMICS हो, इक्विलिब्रियम हो, सॉलिड्स हो, लिक्विड्स हो, ये जितने चैप्टर्स हैं हमारे ऑलरेडी अपलोडेड है, रिकॉर्डेड लेक्चर्स, ठीक है, अपलोडेड है, वहाँ पर ऐप पे ही अपलोडेड है और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइजेस में है, आप ये भी चेकआउट कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन कुछ प्राइस से रिलेटेड है, काफ़ी अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन है बट है, तो उसको भी मैं आंसर करूँगा। आ, अब देखो, आ, ये आपके पास है, ये हम यहाँ पर पढ़ा रहे होंगे। एक रिकमेंडेशन मेरा ये रहेगा यहाँ पे कि मोल कंसेप्ट के मैं तीन लेक्चर्स, अ, अगर जैसे आप तीन लेक्चर्स कर लेते हो ना, मेरे शुरू के तीन लेक्चर्स, उसके बाद मैं रिकमेंड करूँगा कि आप पूरा कंसंट्रेशन टर्म, रेडॉक्स इतना पढ़ने में समय ना दें, वो आप पैरेलली पढ़ते रहिएगा। लेकिन तीन लेक्चर्स में आपको इतना बेसिक प्री रिक्विजिट हो जाएगा कि आप यहाँ जाकर THERMODYNAMICS, इक्विलिब्रियम ये सब पढ़ सकते हैं। तो आप जितनी जल्दी हो सके थ्योरी पढ़ना स्टार्ट करिए और स्ट्रेंथन करिए अपनी टॉपिक को। और मैं ये बता रहा हूँ, ये जो थ्योरी जो मैं लेवल दे रहा हूँ PHYSICAL CHEMISTRY का थ्योरी, किस थ्योरी का, वो अनमैचेबल है, ठीक है, अनमैचेबल है, इंडिया लेवल पे अनमैचेबल थ्योरी आपको दे रहा हूँ। अगर आपको, अ, फ्री लेक्चर देखना है तो आप क्यू एम एम जो है वो मेरा फ्रीली अवेलेबल है, आप वो देख सकते हैं, उससे आपको डिफरेंस फील हो जाएगा। PHYSICAL CHEMISTRY जो मेरी PHYSICAL CHEMISTRY होती है वो फॉर्मूला और न्यूमेरिकल वाली सड़ी PHYSICAL CHEMISTRY और झूठी PHYSICAL CHEMISTRY नहीं होती है। यहाँ पर कॉन्सेप्ट्स पे बात किए जाते हैं एक्चुअली जो JEE ADVANCED डिमांड करता है। और उसके बाद मैं एक बात और बताऊँ, अपन इसको फिर प्रिपरेशन को और इनहेंस करने के लिए एक प्रॉब्लम सॉल्विंग सीरीज भी लाएँगे PHYSICAL CHEMISTRY में, ठीक है। प्रॉब्लम सॉल्विंग सीरीज और ये प्रॉब्लम सॉल्विंग सीरीज आपको मजा तभी आएगा जब आपने थ्योरी वाला पोर्शन ना मेरे साथ पढ़ा हुआ है, तब ही मजा आएगा आपको, क्योंकि प्रॉब्लम का लेवल भी मेरे टाइप का रहेगा, मजा आएगा आपको प्रॉब्लम्स में। तो ये आपको और क्या चाहिए PHYSICAL CHEMISTRY में, आपकी पूरी थ्योरी बहुत अच्छे से हो जा रही है, फिर आपको जो शीट्स हैं वो थ्योरी लेक्चर्स के अंदर ही प्रोवाइडेड है, वो आपको खुद कर लेने हैं। और आफ्टर दैट आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग सीरीज मिल रही है जहां पर हम chapter wise tough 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 problems करेंगे, स्पेशली फॉर JEE ADVANCED। तो मुझे नहीं लगता कि इतना कुछ आपको और इतने पर्सनलाइज्ड वे में आपको और कहीं कुछ मिल सकता है। तो I think I have answered this question satisfactorily, मैंने इसका आंसर आपके लिए कर दिया है। Are they totally relevant for JEE Advanced? I am 2024 aspirant dropper. तो <laughs> ये बात से मेरे को, मैं हाँ ठीक है इसका आंसर कर दूं, यस 100% रेलेवेंट यार। आ, मतलब मेरा जो चैनल ही है, हम JEE ADVANCED रेलेवेंट काम ही करते हैं। और अभी हमारा फिजिक्स का भी चैनल आया हुआ है, coherent physics for JEE and olympiads by Vaibhav sir, तो आप वो फिजिक्स का चैनल भी चेकआउट कर सकते हैं। और ये हमारा हमेशा से प्रॉमिस रहा है कि हम JEE ADVANCED लेवल चीज़ें ही कराएंगे अपने चैनल में, और वही कराते आ रहे हैं पिछले दो ढाई साल से। भले उससे ऑडियंस थोड़ी कम रहती है, बट ठीक है, हमें थोड़ा सेटिस्फाइंग फील होता है कि लेवल नहीं गिराना, वही बहुत सेटिस्फाइंग लगता है मुझे। तो मैं थोड़ा सेटिस्फैक्शन पे ज़्यादा बिलीव करता हूँ, ना कि बहुत ज़्यादा ऑन नंबर्स। ठीक है, तो अब यहाँ पर मुझे ना एक आपके ऊपर ये डाउट है कि रेलेवेंट तो 100% है, और ये जो भी बच्चे को थोड़ा भी एग्जाम का समझ होगा ना, वो इस बात को तुरंत समझ जाता है, इतनी बात तो समझ जाता है। और आपने लिखा है कि आप ड्रॉपर हैं, and if you are a dropper, हो सकता है आपका एग्जाम किसी कारणवश अच्छा ना गया हो 2023 वाला, लेकिन मैं इतनी उम्मीद तो करता हूँ ड्रॉपर बच्चों से कि वो 2 साल में भले यार प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल नहीं डेवलप हो पाई, हो सकता है कंसेप्ट थोड़े से कमजोर रह गए, बट आपको एग्जाम क्या है वो समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, वो समझ में आ जाना चाहिए कि एग्जाम क्या है, एग्जाम का डिमांड क्या है। क्योंकि अगर आपको एग्जाम की समझ होती ना, तो आपको ये रेलेवेंसी वाली पॉइंट, आ, मेरे चैनल में या फिर मेरे कंटेंट में JEE ADVANCED के लिए रेलेवेंट है या नहीं, ये सवाल आपके मन में नहीं आता। ठीक है, बट हो सकता है शायद आपको थोड़ा अभी एग्जाम की समझ डेवलप नहीं हुई होगी, आप थोड़ा उस पर वर्क करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहे। ठीक है, और फिर है अगला सवाल, और ये सवाल तो मतलब जस्ट क्या बोलूँ अब मैं इसको। ठीक है, देखो क्या sir, you search dash academy on YouTube, they are dash ma'am and dash sir and whole course for chemistry is for thirty thousand rupees. अच्छा, ऑर्गेनिक का कोर्स थर्टीन थाउजेंड रुपीज का है, बट सर आपका दो हजार का क्यों है? वाह, you are putting same time, even more time, more quality, then price should be high. अब इसका मैं क्या ही आंसर करूँ। इनका कहना है कि सर आप टू थाउजेंड में क्यों पढ़ा रहे हो, और इस तरह के सवाल मैं अभी बहुत ज़्यादा फेस कर रहा हूँ जब मैं अभी अपनी ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ, और वो भी absolutely hundred percent year long free. तो ये लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्यों पढ़ा सकता है कोई, फ्री कैसे पढ़ा सकता है। कुछ बहुत सारे तो ऐसे मैसेजेस आए हैं, सर कुछ स्कैम होगा हमें ऐसा लग रहा है, that's why we can not join. तो अब मैं उनको कोई मैं कन्विंस करने वाला काम नहीं करता कि मैं कन्विंस कर रहा हूँ नहीं नहीं आ जाओ, बट हाँ मैं फिर से एक बार ऑन कैमरा बोल रहा हूँ कि जो मेरी ऑफलाइन क्लासेस भी हैं उसमें जो कंडीशंस मैंने बताए हैं उन्हीं कंडीशंस पे क्लास है, आपसे कोई भी चार्जेस वहां पर नहीं लिए जाएंगे, ठीक है, except the small token fees और registration fees that you can say. अब यहाँ पे इसका आंसर मैं क्या करूं कि सर आप टू थाउजेंड में क्यों पढ़ा रहे हो। तो यार देखो, ये इसी मेंटालिटी की वजह से ना, जो आप लोग कहते हैं ना कि यार कोचिंग सेंटर्स इतने हाई फीस क्यों डिमांड करते हैं, मैंने पहले ही कहा है उसमें कोचिंग सेंटर्स की कोई गलती नहीं है और वो सब लीगल काम है, पहली बात तो है ना, उसमें कोई ऐसा इलीगल काम तो है नहीं। लेकिन अब देखिए, अब थोड़ा ये रीजन समझिए, इस मेंटालिटी की वजह से भी प्राइस हाई रखना पड़ता है लोगों को, इस मेंटालिटी की वजह से। एंड uh, मुझे नहीं पता ये मेंटालिटी कहाँ से आती है, क्यों आती है, बट uh, है ऐसी मेंटालिटी, तो ठीक है जो भी है। तो बेटा इसका आंसर यही है कि यार ठीक है, अब टू थाउजेंड में ही है, आपको अगर ज्यादा देना है तो बिल्कुल आप मैसेज करिएगा इस नंबर पर, इस नंबर पर आप ज़्यादा अगर आपको देना है आप दे सकते हैं, तो इस नंबर पे आप मैसेज करिएगा, आपको क्यूआर स्कैनर दे दिया जाएगा और आप वहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड पे कर दीजिएगा, ठीक है, उसी चीज़ के लिए। तो शायद आपको सेटिस्फाइंग फील होगा और उसके बाद आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, ये कर सकते हैं आप अगर चाहे तो, योर विश। बट जो ऐप पे प्राइस है वो इतना ही है और इतना ही रहेगा। और इसमें भी मैं बताऊं, आ, बहुत सारे बच्चे आ, इसमें भी जिन बच्चों ने मुझे ये मैसेज किया है कि सर दिस इज थोड़ा सा अफोर्डेबल नहीं है, थोड़ा बाहर जा रहा है हमारे लिमिट से, तो मैंने टीम को ये भी बोला है कि जब आप बात करें कोई ऐसा क्वेरी आए तो आप एक ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट ले सकते हैं बच्चों से कि यार एक ठीक है, एक प्रूफ आ जाए कि ठीक है कोई बात नहीं, थोड़ा इकोनॉमिकली बच्चा ठीक नहीं है। और उसके बाद इवन मैंने सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक का डिस्काउंट भी बोला है दे देना हो गया अगर कोई बच्चा इस तरह से है तो। तो अब ये कोई कर रहा है तो फिर ये लगने लगता है कि यार ऐसा क्यों हो रहा है, ये तो कुछ गलत होगा पक्का इसके पीछे। तो इससे इसीलिए ना क्या होता है कि बहुत अच्छी चीजें नहीं हो रही होती हैं हमारे आसपास, क्योंकि अगर कोई कुछ ढंग का करने की कोशिश कर रहा होता है तो लोगों को लगता है कि यार ये ढंग का क्यों कर रहा है। तो थोड़ा सा ये मेंटालिटी शुड बी चेंज्ड, और ये आपको ही करना होगा बिकॉज आप लोग यूथ हैं यार, है ना, यूथ हैं आप, भविष्य हैं आप। आप इस तरह से सोचेंगे, इतनी नैरो माइंडेड थिंकिंग रहेगी आपकी, तो फिर ये भविष्य के लिए अच्छा नहीं है। चलिए, और ये अगला भी एक ये है, तो ये जो क्वेश्चन है ये मेरे से बहुत बार पूछा गया है पिछले तीन चार साल में, ठीक है। तो इसका भी मैं आंसर अभी तक मैंने ऐसा खुल के नहीं किया है, बट अभी मैं आपको आंसर कर देता हूँ इसका। Uh, that, uh, you didn't mention your degrees, I mean qualification, like if you are passed out from the institute, uh, you should, uh, just mention it over there. तो अब इसको थोड़ा इस तरह से सोचो, हो सकता है जो मेरा थॉट प्रोसेस है वो थोड़ा सा अलग रहता है, हो सकता है लोगों को समझ वो थोड़ा कम आता है, पर मैं कोशिश करता हूँ रखने की अपनी पॉइंट, और आपको समझ आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो भी ठीक है, क्या फर्क पड़ता है, है ना। आपकी प्रिपरेशन में एक्चुअली देखा जाए तो उससे क्या ही फर्क पड़ता है, बट फिर भी आई विल आंसर दिस। तो देखो, एक तो होता है कि जैसे ये मेरा नेम है, ये मेरा नाम है, ठीक है, और ये नाम के सामने मैं कुछ ऐसा इंस्टीट्यूट या कुछ ऐसा लिखूं, या कुछ भी इंस्टीट्यूट या जिससे भी मैं पास आउट हूँ, या फिर मैं जिधर भी मैंने पढ़ाया हुआ है कि एक्स दिस फैकल्टी और समथिंग लाइक दैट जो लिखा करते हैं लोग। तो मेरे मन में ये आता है यार कि ये क्यों लिखना है। आप ऐसे सोचो पहले कि यार ये क्यों लिखना है, क्यों लिखना है, तो फिर पहला आंसर आता है। देखो ये, ये सोचने के लिए आपको पहले अपने दिमाग को थोड़ा जीरो करना पड़ेगा। आपको उस हिसाब से नहीं सोचना पड़ेगा जिस तरह से आपने सराउंडिंग से जो जो चीजें एब्जॉर्ब कर ली हैं तो आप उसी चश्मे से सब कुछ देखते हैं, फिर आपको लगता है नहीं ये ऐसा ही सही होता है। बट आपको थोड़ा अगर उस पे सवाल करेंगे तो फिर समझ में आता है। और मेरा थोड़ा ऐसा नेचर है कि मैं सिर्फ किसी काम को इसलिए नहीं करता कि सब कर रहे हैं, है ना। आ, इस चीज से मैं बिल्कुल अलग कि क्यों करना है, क्योंकि सब तो कर रहे हैं तो कर देते हैं ना।
तो आप समझिए इस बात को, ये मेरे को जो समझ आता है कि नाम के सामने ये लिखने के रीजन दो हो सकते हैं या तीन हो सकते हैं। वो रीजन क्या है? अगर इनमें से कोई भी एक रीजन, अ, मेरे को लगता है कि हाँ ऐसा है, तो मैं बिल्कुल उसको मेंशन करता यहाँ पर। जैसे कि सपोज करो कि अगर इस एक्स वाई जेड इंस्टीट्यूट ने जो अभी मेरे पास है, या बोल सकते हो जो अभी मेरे पास लेवल ऑफ नॉलेज है, या फिर जो, अ, लेवल है आपको किस तरह से मैं सब्जेक्ट को डिलीवर कर रहा हूं आपके पास, जो टीचिंग स्किल्स हैं ये बोल सकते हो आप, अगर इन स्किल्स में इसका एक सब्सटैंशियल रोल होता, अगर होता तो मैं बिल्कुल उसे मेंशन करता, मैं बिल्कुल मेंशन करता, ठीक है। तो पहला ये पॉइंट है, अगर इसका रोल है तो मेंशन करना चाहिए। तो मैं बता दूं कि मेरे जो लेवल ऑफ नॉलेज है या फिर जो भी डिलीवरी है, टीचिंग स्किल्स हैं, जो भी है, उसमें इस चीज का रोल नेग्लिजिबल है। जी हाँ, नेग्लिजिबल है। और मैं ना उन इमोशनल बंदों में से नहीं हूँ जो, अ, थोड़ा जबरदस्ती, अ, थोड़ा फिल्मी होकर चीजों के साथ जबरदस्ती इमोशनली अटैच्ड हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं किसी सिटी में हूँ और मैं ठीक ठाक काम कर रहा हूँ उस सिटी में, तो यार इस सिटी ने मुझे बहुत दिया है, है ना, ऐसा कुछ फिल्मी लाइंस, इस सिटी ने मुझे बहुत दिया है, आ, मैं तो इस सिटी का आभारी हूँ। तो मैं थोड़ा आँखों को खोल के देखना पसंद करता हूँ। तो मुझे नहीं लगता कि किसी सिटी ने मुझे बहुत दिया है या कुछ ऐसा। मैं किसी भी सिटी में होता तो मैं वहाँ से वो चीज अपने लिए एक्सट्रैक्ट कर लेता, तो उसमें जो भी मेहनत है वो मेरी है, सीधी बात, ठीक है। अगर अपन आँख को खोल के देखें तो कुछ ये ज्यादा एक बेटर व्यू मिलता है इस चीज से, कोई सिटी ने नहीं दिया होता है, ठीक है। ये सब फिल्मी लाइंस हैं, आपको स्टेटस में डालने में और कहीं शेरो शायरी करने में ज्यादा अच्छी लगती है, वैसे मजा नहीं आता। तो इंस्टीट्यूट्स को लेकर भी ऐसा ही हाइप है कि भाई इंस्टीट्यूट में यहाँ मैं गया, उससे जो मेरे को एक्सपोजर मिला या फिर जो ऐसा मिला, जो मुझे आईआईटी मुंबई का कल्चर मिला, उस कल्चर की वजह से आज मैं जो हूँ हूँ, ऐसी बातें जो है इसमें भी मुझे सच्चाई बहुत कम लगती है, क्योंकि पर्सनली मैंने ऐसा फील करा हुआ है कि जो भी ex, I am not saying that I am from IIT Mumbai और सो, ठीक है, मैं ऐसा कुछ नहीं बता रहा अभी, बट ये जो इंस्टीट्यूट है उसका कंट्रीब्यूशन नेग्लिजिबल है, ना के बराबर कंट्रीब्यूशन है। दूसरी चीज मैं कब मेंशन करता, दूसरी चीज मैं कब मेंशन करता कि अगर मुझे कोई नौकरी चाहिए होती, क्योंकि वहाँ करना जरूरी होता है, क्योंकि फिर वहाँ पर एक वो सीवी बनाते हैं कुछ, है ना, तो अगर नौकरी चाहिए तो वहाँ पर मेंशन करना होता है। तो ना ही तो इसका कंट्रीब्यूशन है मेरे लाइफ में तो नहीं बोलूँगा, बट मेरे जो अभी जो मेरा प्रोफेशन है उसमें इसका कंट्रीब्यूशन जीरो है, नेग्लिजिबल है। दूसरी चीज, मुझे नौकरी चाहिए ही नहीं, मुझे नौकरी चाहिए ही नहीं किसी से, तो मैं क्यों मेंशन करूँ। फिर तीसरा एक बच्चों के मन में आता है, नहीं सर उससे ना हम आपको जज कर पाते हैं कि आपने एग्जाम क्रैक किया है कि नहीं। तो ये मुझे नहीं लगता कि this is the correct correct और एग्जैक्ट राइट वे टू जज। तो ये भी रीजन है कि मैं ये सब बताना प्रेफर नहीं करता। आपको जज करना है तो आप मेरी टीचिंग स्किल्स को देखें, मेरे कंटेंट को देखें, जिस तरह से पढ़ाया जा रहा है वो देखें, और आप कंपेयर करें। मैं बिल्कुल बोलता हूँ इस बात को हमेशा ऑन कैमरा कि ये ऐसा नहीं होता कि अरे यार टीचिंग में कंपैरिजन, कुछ लोग आते हैं ना बोले नहीं टीचिंग ऐसा जॉब है उसमें कंपैरिजन नहीं होता। होता है भाई कंपैरिजन, कंपेयर करो जाके, जो पढ़ा रहा हूँ कहीं जहाँ से और पढ़ रहे हो उसको कंपेयर करो, तब समझ में आएगा। ये सब फालतू के इमोशनल ड्रामे में मत फंसो कि इमोशनल कि नहीं टीचिंग तो हर टीचर अच्छा है, कंपैरिजन नहीं होता। अबे सब होता है कंपैरिजन, कंपैरिजन नहीं करोगे तो खुद ही कहाँ रह जाओगे पता नहीं चलेगा, कुछ भी पढ़ते रहोगे। तो मैं सीधे बोलता हूँ कि आपको अगर स्किल्स जज करनी है तो आप टीचिंग स्किल्स देखें, आप कंपेयर करके देखें, ठीक है, इंडिया के टॉप लेवल पे कंपेयर करके देखें, तो फिर आपको वो डिफरेंस फील होना चाहिए। और अगर वो फील नहीं हो रहा है इसका मतलब आपको एग्जाम की समझ थोड़ी कम है, ठीक है, आपको एग्जाम की समझ थोड़ी कम है। तो वही बात है, फाइनली मैं इससे ये समझ में आता है कि इस क्वेश्चन का मेरे लिए ना आ, उतना ही मतलब है जितना कि कुछ ऐसे क्वेश्चंस, कुछ पर्सनल ऐसे क्वेश्चन जिसका कोई रिलेशन ही नहीं है मेरे प्रोफेशन से। लाइक ऐसे क्वेश्चंस कि सर आप मोस्ट ऑफन डिनर कहाँ करने जाते हो, पप्पू के ढाबे में कि लल्लू के ढाबे में, है ना, कुछ ऐसा क्वेश्चन। तो मैं आपको तो नहीं बता रहा ना कि मैं पप्पू के ढाबे जाता हूँ या लल्लू के ढाबे जाता हूँ, तो ये भी क्यों बताऊँ।
तो इसका कोई फालतू सवाल है ये भी, और इसका रीज़न मैंने आपको समझा दिया। इसका कोई लेना देना ही नहीं है मेरे प्रोफेशन के साथ, इसलिए मैं इसको ज़रूरी नहीं समझता आ, इन बातों को करना। आई होप अब शायद आपको थोड़ी बहुत समझ आ गई होगी। और फिर आ, एक और है कि sir my parents ask me who is Vishal sir and what are the qualifications. Again वही आंसर है, आप ये वीडियो दिखा देना उनको तो शायद उनको समझ आ जाएगा। और देखो एक और मैं कंक्लूजन ये देना चाहता हूँ, मैं ये जानता हूँ कि मैं प्योर JEE ADVANCED के लिए पूरी डेडिकेशन के साथ बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, और अगर बच्चे में थोड़ी समझ होगी, ठीक है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं कन्विंस नहीं करना जानता किसी को कि मैं कन्विंस कर रहा हूँ कि हाँ हाँ नहीं नहीं मैं पढ़ा रहा हूँ ना, मैंने इसको पढ़ाया ना, मैंने उसको पढ़ाया, मैंने इसको आओ आओ मैं पढ़ा रहा हूँ, तो हाँ, लेकिन आपको मैं रिजल्ट्स बिल्कुल बता सकता हूँ। मैं अपने 2022 के रिजल्ट्स अगर आप मांगेंगे तो मैं बिल्कुल दे सकता हूँ कि जिन बच्चों को मैंने आई आई टीज पहुँचाया हुआ है उनके रिजल्ट्स दे सकता हूँ। और 2023 में तो खैर हमारे पास थोड़े ज़्यादा बच्चे हैं इस बार, तो बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स की उम्मीद है कि बच्चे हो सकता है 2 डिजिट 3 डिजिट रैंक बहुत आसानी से क्रैक करें, हो सकता है ऐसा, ठीक है, अगर लक अच्छा रहा तो बच्चे अच्छा क्रैक करेंगे। कुछ बच्चों को मैंने जज किया है अपने थ्रू आउट जो कोर्सेज चलाए हैं उसमें, तो उसका रिजल्ट्स आपके साथ मैं बिल्कुल शेयर कर सकता हूँ, क्योंकि वो चीज़ मेरे प्रोफेशन से रिलेटेड है, ठीक है, उसका काम है मेरे प्रोफेशन के साथ, तो वो मैं आपके सामने बिल्कुल आ, कर सकता हूँ शेयर। तो आप वो चाहे तो आप मांग सकते हैं। 2022 के कुछ रिजल्ट्स मेरे पास हैं जो पर्सनली जिनको मैंने पढ़ाया है थ्रू आउट द ईयर, तो उनके रिजल्ट्स मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ। एंड अच्छे अच्छे आई आई टीज में भी बच्चे हैं बैठे हुए, ठीक है, तो इसका वही है। तो देखो मेरा ये मानना है यार कि जो JEE ADVANCED है, मैं ये मानता हूँ कि मेरा कंटेंट पूरी तरह से इस पे चलता है, इस पे रेलेवेंट है, और अगर किसी बच्चे में समझ होगी ना तो वो इस बात को बिल्कुल समझ जाएगा और वो नहीं पूछेगा कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, ये वो, वो बच्चा नहीं पूछेगा। और जिस बच्चे को एग्जाम की थोड़ी समझ कम है उसके मन में ये सब सवाल आएंगे, और अगर उसको एग्जाम की समझ कम है तो फिर उस बच्चे को अपने स्किल्स पर थोड़ा वर्क करना चाहिए, ये मेरा मानना है। क्योंकि यार एग्जाम की समझ नहीं है तो एग्जाम निकलेगा कहाँ से। और JEE ADVANCED ऐसा एग्जाम है जो कि एक साल आपको ये फील कराता है कि यार मेरे को समझो पहले कि मैं हूँ क्या। तो आप पहले एग्जाम को समझे, उसके बाद आपको समझ आ जाएगा कि इन सवालों की कोई खास अहमियत है नहीं। So I hope I have answered the questions properly.
ठीक है, ठीक है, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, रैंक बूस्टिंग कंसेप्ट का पार्ट फोर और मोल कंसेप्ट थर्सडे से स्टार्ट कर रहे हैं यार। और अगर आपने अभी तक नहीं ऐप इंस्टॉल किया है तो आप ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, और जो भी कोर्सेज हैं बहुत ही क्वालिटी कोर्सेज हैं, आप जाकर देख सकते हैं। इवन मैं बताऊं, जैसे स्टीरियो आइसोमर वाला पोर्शन जो है पूरा आइसोमर, वो सेपरेटली भी अवेलेबल है। तो आपको अगर डाउट है कि यार ठीक पढ़ाएंगे नहीं पढ़ाएंगे सर, तो आप जाके आइसोमेरिज्म सिर्फ पढ़ लीजिए, और वो आप जहां से भी और पढ़े होंगे, एक्स वाई जेड जहां से भी पढ़े होंगे, कंपेयर कीजिए। मैं फिर से बोल रहा हूँ, कंपेयर कीजिए, ठीक है। ये अच्छा है, ये बुरा है, ये बहुत बुरा है, ये बेकार है, ऐसा होना चाहिए कंपैरिजन, ठीक है। बहुत फर्क होता है टीचर टू टीचर, तो ये करा करिए, तब जाके चीजें अच्छे से समझ आएंगी। चलिए ठीक है, thanks for watching, thanks for your time.